पंद्रह ऐसे बिजनेसेस जो कि आपको रातों रात करोड़पति बना सकते हैं। पहला business है पेंट का। अब आप कहोगे कि क्या हम पेंटर बन जाएं और लोगों की दीवारें पेंट करने लगें? ऐसा नहीं है। अभी हम एक एग्जाम्पल लेते हैं नॉर्मल इंसान पप्पू का। पप्पू सबसे पहले अपने घर की लुगाइयों की बात सुन के एक बिल्डिंग के अंदर फ्लैट खरीदता है। बिल्डर उसको फ्लैट कलर करवा के ही बेचता है, लेकिन उसकी बीवी कहती है
घर अपना है तो डिजाइन भी अपना होना चाहिए।
और बीवी के कहने पर वो अपने घर के अंदर वापस कलर करवाता है। फ्लैट खरीदे जब उसको एक साल ही हुआ होता है तो तब तक उसके बच्चे उसके घर की आधी दीवारों पर ड्राइंग वगैरह करके गंद मचा देते हैं। फिर वो उस गंद को छुपाने के लिए और रिश्तेदारों में अपने भोकाल को कायम रखने के लिए घर में वापस कलर करवाता है। लेकिन वो कलर करवाने के बाद भी दस सालों बाद उसकी घर की दीवारों की वापस क्वालिटी खराब हो जाती है। फिर परेशान होकर वो वापस पेंट करवाता है और फिर वो उसके भी दस साल बाद में और फ्लैट खरीदने के लगभग पंद्रह बीस साल बाद में वापस अपने घर को पेंट करवाता है, क्योंकि उसको अपने बेटे की शादी करनी होती है। फिर शादी के बाद में उसका बेटा भी एक फ्लैट खरीद लेता है और बाद में ये प्रोसेस वापस से शुरू हो जाती है। आज के टाइम पे हर business के अंदर कंपटीशन बढ़ चुका है और हर business की डिमांड कम हो रही है। ऊपर से एआई लोगों की नौकरियां खा रहा है, लेकिन वहीं पे पेंट एक ऐसा business है जिसके अंदर डिमांड कभी भी कम नहीं होती है और आने वाले बीस तीस सालों के अंदर भी इसकी डिमांड कभी भी कम नहीं होने वाली है। इसलिए अगर पेंट के business के अंदर आपका एक बार सिक्का चलना शुरू हो गया तो फिर आप पूरी जिंदगी कमाई करोगे। दूसरा तरीका जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं अपने टेलीग्राम पे ऑनलाइन पैसा कमाने के बढ़िया तरीके शेयर करता रहता हूँ। तो अभी डिस्क्रिप्शन के अंदर जाओ और टेलीग्राम के लिंक को क्लिक करके मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। और मेरे नाम से बहुत सारे Fake Telegram Channel और सोशल मीडिया अकाउंट्स बने हुए हैं, उनसे बचने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने Scam Alert दिया हुआ है, तो उसको भी ध्यान से रीड कर लो। दूसरा business है टोबैको का। इसमें स्मोकिंग टोबैको जैसे कि सिगरेट्स भी आती हैं और च्यूइंग टोबैको जैसे कि गुटखा भी आता है, जिसको खाकर आजकल के सुपरस्टार अपनी जुबान केसरी कर रहे हैं। जो इस business में काम कर रहे हैं, मैं वैसे काफी लोगों को जानता हूं। मैं ज्यादा चीजें तो रिवील नहीं करूंगा, लेकिन बस मैं आपको ये बता देता हूं कि अगर आपका इस business के अंदर सिक्का चल गया तो फिर आप रोल्स रॉयस तो क्या प्राइवेट जेट भी खरीद सकते हो। वैसे तो टोबैको को लोग बहुत बुरा बोलते हैं, लेकिन टोबैको पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व भी करता है, जो कि है लोगों को सस्ते में नशा करवाने की, और ऊपर से दुनिया से वजन भी कम करता है लोगों को ऊपर ही भेजकर। क्योंकि ये चीज मैंने गांव के अंदर खुद देखी है कि जो पुअर क्लास है उसके लिए गुटखा चमत्कार से कम नहीं है। आप इस चीज को बुरा तो बहुत बोलते हो, लेकिन आप खुद ही बताओ कि गांव का रामू जो कि दिहाड़ी करके डेली के तीन सौ रुपए कमाता है, वो डेली तीन सौ रुपए की शराब कैसे पी सकता है? अगर आप गांव में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि जो पुअर क्लास है उसके लिए ये सब चमत्कार से कम नहीं है। अगर एक नॉर्मल इंसान को दारू पीकर नशा करना है तो उसको क्या-क्या करना पड़ेगा, अभी सुनो।
अगर किसी इंसान को दारू पीकर नशा करना है तो कम से कम उसे चालीस रुपए का पौवा चाहिए, साथ में आराम से दस रुपए का चखना चाहिए। और अगर उसे पूरा दिन टॉप गियर में रहना है और सेट रहना है तो उसे ये सब डेली तीन चार बार चाहिए। यानी कि दारू से नशा करना डेली मिनिमम सौ से लेकर डेढ़ सौ रुपए का पड़ता है। लेकिन वहीं पे टोबैको सस्ता कितना है आप ये देखो। अगर किसी को गुटखा खा के नशा करना है तो बस उसे अपनी नुक्कड़ वाली दुकान पे जाना पड़ेगा। पांच रुपए में उसे गुटखा मिल जाएगा, साथ में दुकान वाला कली भी फ्री देगा, क्योंकि दुकान वाला तो अपने कस्टमर का भला करना चाहता है ना, उसकी लंबी उम्र के लिए। और फिर उसे वो गुटखा बस अपने मुंह के अंदर रखना है और वो सेट हो जाएगा। एक छोटे से छोटे गुटखे के खोखे वाला आराम से महीने के पचास हजार रुपए कमा लेता है। और जो लोग इस business के अंदर थोड़ी सी भी बड़ी गेम खेलते हैं वो आराम से महीने के पांच से लेकर दस लाख रुपए कमा लेते हैं। तीसरा business है अल्कोहल यानी कि दारू का। अगर आप अपने पास वाले ठेके पर जाते हो तो आपको पता चलेगा कि जो उस ठेके का मालिक है उसके पास में फॉर्च्यूनर है, बहुत ही बड़ी उसने कोठी डाल रखी है, यानी कि उसके पास में घर, गाड़ी, घोड़ा सब है। अल्कोहल से रिलेटेड आप कोई भी business करो उसमें आपका फायदा होगा ही। जो लोग अल्कोहल को बनाते हैं वो भी मोटा पैसा छापते हैं और जो लोग अल्कोहल को बेचते हैं वो भी मोटा पैसा छापते हैं। इनके मेनली दो तरीके के कस्टमर होते हैं। पहले होते हैं वो लोग जो कि पियक्कड़ होते हैं, जिनको दारू चाहिए चाहिए होती है, दारू के बिना उनका गुजारा होता ही नहीं है। और दूसरे इनके मेनली कस्टमर होते हैं अठारह से लेकर चौबीस साल के लड़के जो कि बस कूल दिखने के लिए पीते हैं। और फन फैक्ट पता क्या है कि जो यंग लड़के आज के समय में सिर्फ कूल दिखने के लिए पी रहे हैं वो आने वाले समय में पियक्कड़ बनने वाले हैं। और इस business की सबसे मजेदार बात पता क्या है कि अगर किसी पियक्कड़ इंसान की सत्तर अस्सी साल की उम्र में दारू पी पी कर मौत भी हो जाती है तो तब तक उसका बेटा और पोता पियक्कड़ बन जाते हैं और पक्के कस्टमर बन जाते हैं। यानी कि इसमें एक इंसान जाता है तो दो इंसान लाता है, यानी कि ये business भी अगले पचास सालों तक चलने वाला है। इस business में अगर Investment बड़ी लगती है तो इसमें रिटर्न भी तगड़ा बनता है। तीसरा business है प्रॉपर्टीज का। जो लोग फ्लैट में रहते हैं और रेंट भरते हैं वो सोचते हैं कि बस हमारे पास में अपना फ्लैट हो, और जिन लोगों के पास में अपना घर है वो सोचते हैं कि हमारा अगला घर इससे भी बड़ा हो। निन्यानवे परसेंट लोग अपनी पूरी जिंदगी इसी के लिए मेहनत करते हैं कि वो पहले से बड़े डब्बे में रहें। ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए मेहनत करते हैं अपनी पूरी जिंदगी कि जो वो अगला घर लें वो पिछले वाले से बड़ा हो। और प्रॉपर्टीज का business करके आप ऐसे लोगों का फायदा उठा सकते हो। प्रॉपर्टी के business के अंदर फायदा ये है कि इसमें नुकसान होने के चांसेस लगभग ना के बराबर होते हैं, क्योंकि इसमें नुकसान होगा ही क्या। अगर आपने जमीन खरीद ली तो ऐसा तो है नहीं कि कल को कोई इंसान आके कहेगा कि अब से दुनिया के अंदर जमीन डबल हो जाएगी। अगर प्रॉपर्टी का रेट किसी चीज की वजह से गिर भी जाता है तो कुछ ही सालों के अंदर वो रिकवर हो जाता है और पहले से भी कई गुना हो जाता है। अब आप कहोगे कि हमारे पास में प्रॉपर्टी खरीदने के लिए या फिर प्रॉपर्टी का business करने के लिए पचास लाख करोड़ दो करोड़ रुपया नहीं है, तो मैं आपको कब कह रहा हूं कि आप प्रॉपर्टी का business करने के लिए प्रॉपर्टीज को खरीदो।
आप प्रॉपर्टीज की डील भी करवा सकते हो। बहुत सारे लोग प्रॉपर्टीज की डील करवाते हैं, यानी कि उस इंसान को मिलवाते हैं जो कि इंसान प्रॉपर्टी खरीदना चाहता है और उस इंसान को मिलवाते हैं जो कि प्रॉपर्टी बेचना चाहता है। इन दोनों की डील करवा के अपना दो से लेकर पाँच परसेंट का कमीशन कमा लेते हैं। यानी कि अगर ऐसे उन्होंने एक करोड़ का फ्लैट बिकवा दिया तो उनके दो से लेकर पाँच लाख रुपए बन जाएंगे। और प्रॉपर्टी की डील्स करवाना एक ऐसा काम है जिसके लिए ना तो एक्सपीरियंस चाहिए, ना ही कोई डिग्री चाहिए और ना ही इसमें कोई बड़ा Investment लगता है। अब आप ये समझो कि दस महीने काम करके और डेली एफर्ट डालकर आप एक फ्लैट नहीं बिकवा सकते हो। अगर आपने दस महीने काम करके एक फ्लैट बिकवा दिया एक करोड़ रुपए का और उसमें आपका पाँच परसेंट का कमीशन बन गया तो आपको मिल जाएंगे पाँच लाख रुपए और दस महीने के हिसाब से आपकी महीने की कमाई हो जाएगी पचास हजार रुपए की। और अगर आपके पास में इकट्ठा पैसा पड़ा है तो आप एक कमर्शियल प्रॉपर्टी खरीद कर छोड़ दो। जब तक पूरी दुनिया खत्म नहीं होगी ना तब तक ये business चलेगा, क्योंकि इसमें करना कुछ नहीं होता, बस अपनी प्रॉपर्टी को किराए पर देना होता है। आपने एक बार अपनी प्रॉपर्टी को या फिर दुकान को किराए पर दे दिया तो बाद में जिस इंसान ने किराए पर लिया है उसका भले कुछ ही हो, भले उसे मुनाफा हो या फिर नुकसान हो, अपने आप बिजनेसेस बदलते रहेंगे और हमेशा टाइम के साथ में चेंज होते रहेंगे। जिस इंसान को business में नुकसान होगा वो दुकान छोड़ के जाएगा और जिस इंसान ने अगला business करना होगा वो दुकान में आएगा। चौथा business है ड्रॉप सर्विसिंग। ड्रॉप सर्विसिंग एक ऐसा business है जिसके बारे में ज्यादातर लोग जानते ही नहीं है। इस business में आप लोगों को कहते हो कि मैं आपको ये चीज करके दे सकता हूँ और फिर जब सामने वाला इंसान एग्री कर जाता है तब आप उस इंसान को वो चीज करके भी देते हो, लेकिन वो चीज को आप खुद नहीं करते हो बल्कि उस चीज को लोगों से करवाते हो। ये थोड़ा आपके लिए कंफ्यूजिंग हो रहा होगा, तो चलो इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लेते हैं आपकी है एक ड्रॉप सर्विसिंग की कंपनी और आप वीडियो एडिटिंग करके देते हो। मान लेते हैं एक बड़ी कंपनी आपसे एडवर्टीजमेंट बनवाना चाहती है और एडिटिंग उसकी करवाना चाहती है। उसके लिए वो कंपनी आपको दस मिनट की एडिटिंग के लिए दस हजार रुपये ऑफर करती है। तो फिर आप क्या करोगे, वो प्रोजेक्ट को ले लोगे और फिर उस प्रोजेक्ट को बाकी लोगों से करवाओगे। मान लेते हैं आपने किसी फ्रीलांसर को या फिर वीडियो एडिटर को हायर कर लिया। अब आपने खुद लिए थे उस वीडियो एडिटिंग के लिए दस हजार रुपए, लेकिन आपने वही काम को किसी इंसान से सात हजार रुपए में करवा लिया, तो बीच का जो तीन हजार रुपया बचेगा वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। और इस business की सबसे मजेदार बात यह है कि आपको खुद कुछ भी नहीं करना होता है, आपको सिर्फ क्लाइंट ढूंढने होते हैं जिनको कोई सर्विस चाहिए। और आज के समय में ये business काफी ज्यादा डिमांड के अंदर है क्योंकि हर इंसान को ऑनलाइन सर्विस चाहिए, भले वो वीडियो एडिटिंग हो, कंटेंट राइटिंग हो, वेब डेवलपमेंट हो या फिर ग्राफिक डिजाइनिंग हो। इसके लिए आपको सिर्फ क्लाइंट की जरूरत है, जिसके लिए आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम का यूज कर सकते हो या फिर इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपनी एड्स चला सकते हो।
और ये एक ऐसा business है जिसके अंदर आप सिर्फ तीन महीने काम करके भी महीने की एक लाख की इनकम पे पहुंच सकते हो। और ये business स्केलेबल भी बहुत है, यानी कि ये business के अंदर आप एक ही जगह पे रुक नहीं जाते हो, बल्कि आप इसको स्केल करते रह सकते हो और अपने business को जितना चाहे उतना बड़ा कर सकते हो। मैं तो ऐसे इंसानों को भी जानता हूं जो कि ड्रॉप सर्विसिंग करके महीने के 20-30 लाख रुपए और कुछ लोग तो महीने के करोड़ रुपए से भी ज्यादा कमाते हैं। पांचवा business है फ्रीलांसिंग। अब आप पूछोगे कि फ्रीलांसिंग होता क्या है। इसको कुछ ही वर्ड्स के अंदर डिस्क्राइब किया जा सकता है। फ्रीलांसिंग का बेसिक सा मतलब होता है your time, your place, your work and you are the boss. यानी कि इसमें आप जब चाहे तब काम करते हो, जहां पे चाहो वहां पे काम करते हो और जितना चाहे उतना काम करते हो। आज के टाइम पे पूरे इंडिया के अंदर पंद्रह लाख से भी ज्यादा फ्रीलांसर हैं, यानी कि जब वो फ्री होते हैं तब वो ये काम करते हैं। आपको भी ऐसी बहुत सारी चीजें आती होंगी जिनको आप लोगों के लिए करके काफी पैसा कमा सकते हो। ये करने के लिए आप फाइवर जैसी वेबसाइट्स पर जा सकते हो जहां पर फ्रीलांसर अपने आप को लिस्ट कर सकते हैं और बाद में लोग अपने आप चल के आते हैं उनके पास में काम करवाने के लिए। अगर आप एक जॉब करते हो तो आप संडे सैटरडे पर फ्रीलांसिंग कर सकते हो और फ्रीलांसिंग के अंदर पोटेंशियल भी बहुत है। अगर आपको एक बार फ्रीलांसिंग समझ आ जाती है तो फिर आप अपनी एक ड्रॉप सर्विसिंग की कंपनी भी खोल सकते हो, जिसका एग्जाम्पल मैंने पहले दिया। छठा business है खाने पीने का एक स्टॉल लगाना। ये business आपको सुनने में फनी लग सकता है, लेकिन जब मैं आपको इस business को डिटेल में समझाऊंगा ना, आप कहोगे मुझे तो यही business करना है। एक बार मैं घूमने के लिए किसी अलग स्टेट में गया हुआ था। घूमते हुए मुझे लगा कि यार नशा टूट रहा है और चाय पीते हैं। चाय पीने के लिए मैं एक स्टॉल पे चला गया। वो चाय की दुकान थी लड़कियों के हॉस्टल के सामने। मैं जब वहां पे गया तो वहां पे बहुत सारी लड़कियां खड़ी थी और उन लड़कियों को देखने के लिए वहां पे बहुत सारे लड़के खड़े थे। उसकी एक चाय थी बीस रुपए की और मेरे देखते ही देखते उसने दस मिनट के अंदर बीस चाय बेच दी। यानी कि वो इस हिसाब से बेचता होगा घंटे की एक सौ बीस चाय। अगर पूरे दिन के हिसाब से यह भी मान लें कि वो डेली की पाँच सौ चाय ही बेचता है तो बीस रुपए की चाय होने की वजह से उसकी डेली की दस हजार की कमाई हो जाती होगी। अगर उसमें से खर्चा भी निकाल दें, वो भी सिर्फ चाय का, तो आराम से डेली का पांच से लेकर सात हजार रुपए का वो प्रॉफिट कर लेता है। यानी कि वो महीने के आराम से एक लाख रुपए कमा लेता है। लेकिन वहीं पे जो स्टूडेंट उसके पास में आकर चाय पी रहे थे, उन्होंने अपनी डिग्री लेने के लिए दस दस लाख रुपया खर्चा किया हुआ था और वो नौकरी कर रहे थे महीने की पच्चीस हजार रुपए की, जिसमें से खर्चा काटने के बाद में उनको महीने के पांच हजार रुपए ही बचते हैं। लेकिन वहीं पे चाय की टपरी वाला महीने के एक लाख रुपए कमा लेता है। अब मैं आपको खुद चाय की टपरी लगाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। मेरा एक दोस्त है, उसने पूरे शहर के अंदर गोलगप्पे की रेहड़ियां लगवा रखी हैं और वो महीने के दस लाख से भी ऊपर कमाता है। अब गोलगप्पे की रेहड़ी खोलने के लिए कुछ लगता तो है नहीं, पंद्रह हजार की रेहड़ी बन जाती है और जो वो गोलगप्पे बेचने के लिए लड़का रखता है उसको भी वो महीने के पंद्रह हजार रुपए ही देता है। यानी कि एक रेहड़ी लगा के देखने का खर्चा है तीस हजार रुपए का।
वो हर महीने पांच ऐसी जगहें ढूंढता है जहां पे सबसे ज्यादा गोलगप्पे की रेड़ी चल सकती है और हर महीने पांच रेड़ियां लगाता है। उन पांच रेड़ियों में से जिन एक दो रेड़ियों से उसको प्रॉफिट होता है उनको वो रख लेता है और बाकियों को हटा के वो अलग जगह पे लगा देता है और इस तरीके से हर महीने वो ऐसा करता है। और ऐसा करने की वजह से पूरे शहर की हर अच्छी जगह पर उसकी गोलगप्पे की रेड़ी है। और अभी तक वो गरीब गोलगप्पे वालों का फायदा उठाकर उसने अभी तक तीन महंगी गाड़ियां खरीद ली हैं। आठवां business है शादियों से रिलेटेड। शादियों से रिलेटेड हर business करने के अंदर पैसा है, भले वो शादियों के अंदर खाना सर्व करने वाला केटरिंग का business हो या फिर शादियां जहां पर होती हैं मैरिज प्लेस बनाना हो या फिर शादियों को प्लान करना हो। एक डाटा बताता है कि भारत में जो इंसान महीने के पचास हजार रुपए कमाता है वो आराम से अपनी बेटी की शादी के अंदर दस से लेकर पंद्रह लाख रुपए का खर्चा करता है। क्योंकि शादी से रिलेटेड हर business करने वाले को पता है कि शादी के अंदर लोग दिल खोलकर खर्चा करते हैं, इसलिए शादी के फंक्शन में लोगों को लूटने का बहुत ही बढ़िया मौका होता है। जो शादियों की एल्बम होती है जिसके अंदर शादी में खींची हुई फोटो वगैरह लगाई जाती है, उसका एक पेज दो सौ रुपए का बना के देते हैं स्टूडियो वाले। अरे यार, रजिस्टर के पेज इतनी बड़ी शादी की फोटो बनवा रहे हैं, छोटे हाथी की फोटो थोड़ी बनवा रहे हैं सात फुट की। लेकिन इन लोगों की यूनियन होती है, कोई भी इंसान इनमें से पैसा कम नहीं करता और जो पैसे डिसाइड कर लेते हैं वही लोगों से चार्ज करते हैं। गांव के अंदर मैरिज प्लेस बन जाता है तीस लाख रुपए का और उसका डेली का किराया पता कितना होता है? तीस हजार रुपए का। अगर मान लेते हैं शादियों के सीजन के अंदर उसका जो मैरिज प्लेस है वो महीने के अंदर पंद्रह दिन किराए पर लगता है और जब सीजन नहीं होता है तब सिर्फ पांच बारी महीने के अंदर लगता है, तो उसकी हर महीने मैरिज प्लेस किराए पर लगने की एवरेज हुई दस की। दस को अगर तीस से मल्टीप्लाई करें तो यानी कि वो महीने के आराम से तीन लाख रुपए और साल के आराम से तीस लाख रुपए कमा लेता है। यानी कि अपनी की हुई Investment को हंड्रेड परसेंट रिकवर कर लेता है, वो भी सिर्फ एक साल में। इतना रिटर्न आपने और किसी भी चीज के अंदर सुना है? बैंक एफडी करवाओ आप, आपको बैंक वाले कहेंगे कि हम आपको सात परसेंट का ब्याज दे रहे हैं, बाकी बैंक तो सिर्फ छह पॉइंट तीन का ब्याज देते हैं, हम आपको जीरो पॉइंट सात परसेंट एक्स्ट्रा दे रहे हैं। लेकिन वहीं पे लोग मैरिज प्लेस बनाकर साल का सौ परसेंट रिटर्न कमाते हैं। क्योंकि जिस इंसान ने डिसाइड कर रखा है कि उसको पंद्रह लाख रुपए का खर्चा करना है अपनी बेटी की शादी के ऊपर, तो वो तीस हजार रुपया खर्चा करने से पहले सोचेगा क्या? इसलिए शादियों से रिलेटेड कोई भी business करने के अंदर बहुत फायदा है। आठवां business है डिजिटल मार्केटिंग का। अगर आप एक गांव के अंदर भी चले जाओगे ना तो आपको दिखेगा कि वहां पे एक मजदूर के पास में स्मार्टफोन है, फिर आपको दिखेगा कि यार उसकी तो बीवी के पास में भी स्मार्टफोन है, फिर आपको दिखेगा कि उसके तो दोनों बच्चों के पास में भी स्मार्टफोन है। यानी कि आज के टाइम पे जो इंसान स्मार्टफोन ले सकता है उसके पास में स्मार्टफोन है, और आने वाले समय के अंदर जिस इंसान की महंगा फोन खरीदने की औकात नहीं भी है उसके पास में भी स्मार्टफोन होगा।
अब ये बताओ कि जो इंसान स्मार्टफोन चलाता है वो अपने फ़ोन के ऊपर क्या देखता है? वो अपने फ़ोन के ऊपर business करता है। 99% लोग अपने फ़ोन के ऊपर वीडियोस देखते हैं, यूट्यूब चलाते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, गूगल चलाते हैं, यानी कि अपने ज़्यादातर टाइम के अंदर कंटेंट को कंज्यूम करते हैं। और एक चीज़ आपने यूट्यूब पे भी नोटिस की है, हर वीडियो चलने से पहले आपको एक ऐड दिखती है और इन्हीं एड्स को चलाने को कहा जाता है डिजिटल मार्केटिंग। इससे ही आपको डिजिटल मार्केटिंग का पोटेंशियल पता चल जाना चाहिए। डिजिटल मार्केटिंग हर चीज पे हो रही है। आप यूट्यूब खोल के देखो, आप अगर यूट्यूब पाँच मिनट भी चलाओगे ना तो आपको वहां पे आराम से दस मशहूरियां दिख जाएंगी। अब आपको मशहूरियां दिख तो रही हैं, लेकिन इनको लगा कौन रहा है? इनको वो लोग लगा रहे हैं जो कि डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हैं। डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसा business है जो कि जीरो Investment से शुरू हो जाता है। अगर आपने आज डिसाइड कर लिया ना कि आपको डिजिटल मार्केटिंग करनी है तो आप तीन दिन वीडियोस देखो यूट्यूब के ऊपर, चौथे दिन से आप डिजिटल मार्केटिंग करनी शुरू कर दोगे। आठवां business है धातुओं का। इसके अंदर सब आता है, गोल्ड, लोहा, सिल्वर, स्टील, सब। धातुओं से रिलेटेड business करने के अंदर ये फायदा है कि इनको कभी बेचकर पैसा रिकवर किया जा सकता है। मान लेते हैं आपने एक ज्वेलरी की दुकान खोल ली तो उसका ज्यादातर खर्चा दुकान बनाने में नहीं आएगा। दुकान बनाने में, उसके अंदर के लोग रखने में आएगा सिर्फ दस परसेंट खर्चा, लेकिन जो नाइन्टी परसेंट खर्चा होगा वो होगा उसके अंदर गोल्ड रखने में। अगर ऐसा है तो धातुओं से रिलेटेड business करने के अंदर नुकसान ही क्या है? अगर वो स्टोर नहीं चला तो गोल्ड को बेचो और पैसा रिकवर हो जाएगा। और इसी तरीके से जितने भी मेटल्स हैं उनसे रिलेटेड अगर आप कोई business करते हो तो उसके अंदर आपका ऑलमोस्ट जीरो रिस्क होता है और आप कभी भी धातुओं को बेचकर पैसा रिकवर कर सकते हो। इस business के अंदर पोटेंशियल कितना है आप इसी से हिसाब किताब लगा लो। आज से कुछ टाइम पहले जिस एक किलो गोल्ड से एक बकरी आती थी, आज के समय में उस एक किलो गोल्ड से ऑडी, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू किसी का भी आप बेस वेरिएंट खरीद सकते हो। और इन गाड़ियों का बेस वेरिएंट भी पचास लाख रुपए का आता है, क्योंकि इन सभी चीजों को गोरों की भाषा के अंदर कहा जाता है गॉड्स मनी, यानी कि भगवान का पैसा। यानी कि जैसे इंसानों ने पैसा बनाया है वैसे इंसानों ने ये सब नहीं बनाया, ये सब पहले से धरती पे था और तब तक धरती पे रहेगा जब तक पूरी धरती ही खत्म नहीं हो जाती। पैसा तो इन्फ्लेशन की वजह से हर साल कम हो जाता है। अगर आपके पास में आज सौ रुपया है तो अगले साल महंगाई बढ़ जाएगी दस परसेंट। अगले साल भी आपकी जेब के अंदर सौ रुपया ही होगा, लेकिन उस सौ रुपये से आप सिर्फ नब्बे रुपए की ही चीजें खरीद पाओगे। लेकिन वहीं पे धातु एक ऐसी चीज है जिनका प्राइस महंगाई के साथ में बढ़ता है। अब जानते हैं नौवें business के बारे में। अमेज़न कुछ ही टाइम पहले भारत के अंदर लॉन्च हुई थी और आज के टाइम पे नंबर वन कंपनी है ऑनलाइन प्रोडक्ट्स को डिलीवर करने वाली। एक रीसेंट डाटा बताता है कि अमेज़न ने 2022 के अंदर इक्कीस हजार चार सौ बासठ करोड़ रुपया कमाया था।
वो भी सिर्फ भारत में। इसी को देखकर शुरू की गई थी फ्लिपकार्ट कंपनी, और ये भी आराम से साल का पचास हजार करोड़ से भी ज्यादा का धंधा कर रही है। स्विगी, जेप्टो, रैपिडो, डेंजो इस तरीके के ब्रांड्स आकर हर महीने करोड़ों रुपए का धंधा कर रहे हैं। और फन फैक्ट पता क्या है कि इनमें से ज्यादातर कंपनियां यानी कि 90% कंपनियां खुद का प्रोडक्ट नहीं बेचती हैं, बस ये कंपनियां उन लोगों को कनेक्ट करवाती हैं जो कि प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं और उन लोगों को कनेक्ट करवाती हैं जो कि प्रोडक्ट्स को खरीदना चाहते हैं। आपका खाना खाने का मन हो रहा है लेकिन आपका बनाने का मन नहीं है, तो फिर आप क्या करोगे? स्विगी या फिर जोमेटो से खाने को ऑर्डर करोगे। यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, आपकी इन लोगों ने एक प्रॉब्लम सॉल्व की। अगर आपको कहीं पर जाना है तो आप किसी बस के अंदर चढ़ के जाना पसंद करोगे या फिर ओला या उबर करवाकर उसमें जाना पसंद करोगे। यानी कि इन कंपनियों ने कोई अलग चीज नहीं की है, बल्कि लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। और जरूरी नहीं है कि दिक्कत को सॉल्व करने वाली कंपनी बनाकर तभी पैसा कमाया जा सकता है। अगर हम लोगों की सिर्फ वही प्रॉब्लम को सॉल्व करें जिससे लोगों को एक्चुअल में कोई दिक्कत आ रही है और लोग परेशान हैं, ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करके भी पैसा कमाया जा सकता है जिसके बारे में लोगों को पता ही नहीं है। लोग आर्ग्यू ये करते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व करके पैसा नहीं कमाया जा सकता। कोका कोला कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व करती है? मैकडोनाल्ड्स वाले जो कि बर्गर्स को बेचते हैं वो कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं? अरे यार, दिमाग के अंदर एक न्यूरॉन होता है जिसको कहा जाता है डोपामीन, जिसको रिलीज होने पर इंसान को काफी ज्यादा मजा आता है। हर इंसान चाहता है वो खुश रहे और उसके दिमाग के अंदर डोपामीन रिलीज होता रहे। ये कंपनियां इसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही हैं। बर्गर खाकर लोगों को मजा आता है, कोका कोला पीकर लोगों को मजा आता है, दारू पीकर लोगों को मजा आता है। लोगों को खुशी देना भी कुछ टाइम के लिए उनके दुख को दूर करना ही होता है। अगर आप भी एक ऐसी कंपनी बना लेते हो जिसके अंदर आप लोगों की किसी स्पेसिफिक दिक्कत को सही कर रहे हो तो आप पैसा बनाओगे। और अगर आपके पास में ऐसी कंपनी बनाने के लिए पैसा भी नहीं है तो आप इस कैटेगरी के अंदर भी स्विगी या फिर जोमेटो जैसी कंपनी बना सकते हो, जिसमें आप सेलर को और कस्टमर को कनेक्ट करवाते हो और अपना कमीशन कमाते हो। दसवां business है लोगों को एजुकेशन देना यानी कि पढ़ाना। आज के समय के अंदर अगर आप देखोगे तो हर इंसान का सपना ये है कि उसका बच्चा बड़ा होकर एक अच्छी नौकरी करे, डॉक्टर बने, आईएएस बने। अब अब ये समझो कि इसमें लाख में से निन्यानवे हजार नौ सौ लोग तो कमाते नहीं हैं, यानी कि सिर्फ गिने चुने लोगों की ही नौकरी लगती है और बाकी लोग टल्लियां बजाते हैं। लेकिन आप ये भी तो समझो कि जिन बाकी लोगों की नौकरी नहीं लगी वो पढ़ाई तो करेंगे। यानी कि इसमें मेन पैसा नौकरियां करने वाले नहीं बल्कि नौकरियां करवाने वाले कमा रहे हैं। अगर आप भी कोई स्कूल खोल लेते हो, कॉलेज खोल लेते हो या फिर कोचिंग सेंटर खोल लेते हो तो आपको चुटकियों के अंदर स्टूडेंट मिलेंगे। और ये भी एक शादियों जैसा ही सेक्टर है। जैसे कि लोग शादियों में पैसा खर्च करने से पहले शर्माते नहीं हैं और खुला खर्चा करते हैं, वैसे लोग इसके अंदर भी करते हैं। लोग अपना सब कुछ लगाने के लिए तैयार हैं अपने बच्चों को नौकरियां लगाने के लिए। और ये तो एजुकेशन सेक्टर का सिर्फ एक पार्ट है। एजुकेशन आप अपने लेवल पे भी लोगों को दे सकते हो। शायद आपको बहुत बढ़िया गिटार बजाना आता है तो आप लोगों को गिटार बजाना सिखा सकते हो। अगर आपको वीडियो एडिटिंग आती है तो आप यूट्यूब पे लोगों को वीडियो एडिटिंग भी सिखा सकते हो।
अगर आपको बोलना बहुत ही अच्छे से आता है और आप जितने चाहे उतने लोगों के सामने बोल सकते हो तो आप लोगों को पब्लिक स्पीकिंग भी सिखा सकते हो। एक नॉर्मल गिटारिस्ट जिसके इंस्टाग्राम के ऊपर तीस हजार फॉलोअर हैं, वो भी लोगों को गिटार सिखाकर महीने के दो लाख रुपए कमा लेता है। और ये सेक्टर भी कभी भी खत्म नहीं होने वाला, बस वो चीज़ें बदल जाएंगी जो कि लोग सीखना चाहते हैं। थोड़े टाइम बाद लोग सीखना चाहेंगे एआई को यूज़ करने के बारे में, एआई से पैसा कमाने के बारे में, फ्यूचरिस्टिक बिजनेसेस को ग्रो करने के बारे में। तो आप पहले से वो चीज़ें सीखनी शुरू कर सकते हो जो कि लोग आने वाले समय के अंदर सीखना पसंद करेंगे, और फिर आप सही टाइम पे सही चीज़ें सिखाकर मोटा पैसा कमा सकते हो। ग्यारहवां business है आर्बिट्रेज। आर्बिट्रेज का सीधा सा मतलब होता है किसी भी चीज़ को सस्ते में खरीदना और महंगे में बेचना। और सिर्फ आर्बिट्रेज सस्ती चीज़ को खरीदकर महंगे में बेचने में नहीं होती। अगर कोई इंसान किसी इंसान से सस्ते में काम करवा रहा है और महंगे में उस काम को बेचकर पैसा कमा रहा है तो वो भी आर्बिट्रेज है। अगर कोई इंसान आज गोल्ड खरीद रहा है साठ हज़ार रुपये के रेट के ऊपर और अगर उसको आज से दस सालों बाद में अस्सी हज़ार के रेट के ऊपर बेच रहा है तो वो भी आर्बिट्रेज है। यानी कि अगर इसमें हम कम पैसा लगाकर ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं तो उसको आर्बिट्रेज ही कहा जाएगा। आर्बिट्रेज का यूज़ करके आप भी बहुत पैसा कमा सकते हो। आर्बिट्रेज हर चीज़ में होती है। बहुत सारी ऐसी कंपनियां जिन्होंने करोड़ों रुपए के अपने ऑफिस बना रखे हैं, वो भी गांव के अंदर। यानी कि लोग गांव के लोगों से काम करवाते हैं और शहर के लोगों को काम करके देते हैं और बीच का जो प्रॉफिट होता है वो खा जाते हैं और मोटा पैसा कमा लेते हैं। कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि भारत के लोगों से काम करवाते हैं और अमेरिका के लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। जो टाटा की टीसीएस कंपनी है वो यही चीज कर रही है और साल के पैंतीस हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा कमा रही है। टीसीएस कंपनी करती पता क्या है, भारत के लोगों से काम करवाती है और बाहर के देशों के अंदर लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करती है। क्योंकि इंडिया के अंदर और बाहर के देशों के अंदर फर्क है पीपीपी का, यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी का। अगर कोई इंसान भारत के अंदर एक लाख रुपए महीने के कमा रहा है तो वो इंसान बराबर है अमेरिका के अंदर महीने के पांच लाख रुपए कमाने वाले से। क्योंकि भारत में जो कोका कोला की बोतल अस्सी रुपए की बिकती है वो अमेरिका के अंदर पांच सौ रुपए की मिलती है, यानी कि वहां पर महंगाई यहां से पांच गुना ज्यादा है। और इसी चीज का फायदा लोग उठाते हैं। लाखों रुपए का प्रोजेक्ट लेते हैं किसी गोरे से और बीस हजार रुपए के अंदर वो काम करवा के बाकी अस्सी हजार रुपया अंदर कर लेते हैं। बारहवां business है futuristic business. Apple, Google, Nike, Jio, Tesla, कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो कि इस चीज का यूज ना करती हो। अब आप खुद ही बताओ कि अगर एप्पल ना होता तो क्या एप्पल जैसे स्मार्टफोन ना आते? अगर जियो कंपनी ना होती तो क्या भारत के अंदर सस्ता इंटरनेट ना आता? अगर टेस्ला ना होती तो उस लेवल की इलेक्ट्रिक गाड़ियां ना आती? अगर गूगल ना होता तो उस तरीके का कोई सर्च इंजन ना आता? अगर यूट्यूब ना होता तो कोई और प्लेटफॉर्म ना आता? आप कहोगे कि फिर कोई पीट्यूब आ जाता। यहाँ पे आप एक पैटर्न नोटिस कर रही हो, इन कंपनियों ने कोई नया काम नहीं किया है बल्कि हर चीज को टाइम से पहले किया है।
इन कंपनियों ने एवरेज हर चीज को पांच साल पहले किया है उस चीज के मार्केट में उतरने से पहले। जब अच्छे स्मार्टफोन आने वाले थे उससे पांच साल पहले एप्पल ने अपने स्मार्टफोन लॉन्च किए। सस्ता इंटरनेट भारत में 2020 में आने वाला था, लेकिन जियो लॉन्च हुआ 2016 में। यानी कि अगर आप एक ऐसा business करते हो जो कि अगले पांच सालों के अंदर होने वाला है तो आप पक्की बात पैसा कमाओगे। तेरहवां business है ड्रॉप शिपिंग का। इसके अंदर आपको सिर्फ कस्टमर चाहिए होता है और आपको प्रोडक्ट मिल जाता है। इससे पैसा लोग कुछ ऐसे कमाते हैं, वो इंस्टाग्राम के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर पेजेस बना लेते हैं प्रोडक्ट के। मान लेते हैं किसी ने कोई बच्चे के प्रोडक्ट वाला पेज बना लिया तो उसके ऊपर वो अलग अलग तरीके से उस प्रोडक्ट को दिखाएगा। अगर वो प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से प्रेजेंट कर पाया तो उसके पक्की बात व्यूज आएंगे। हर वीडियो के अंदर वो सीटीए देगा कि इस प्रोडक्ट को आप मेरी बायो के अंदर लिंक है वहां से खरीद सकते हो। वहां पर लोग जाएंगे, प्रोडक्ट को ऑर्डर करेंगे। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि वो प्रोडक्ट उसका खुद का होगा तो ऐसा नहीं है, वो प्रोडक्ट होगा किसी जापान में बैठे इंसान का। लोग जब उसको प्रोडक्ट ऑर्डर करेंगे तो वो सामने जापान में बैठे बंदे को प्रोडक्ट ऑर्डर करेगा और उससे प्रोडक्ट मंगवाकर लोगों को बेच देगा। यानी कि इसके अंदर भी इंसान का रिस्क हुआ जीरो। चौदहवां business है कार रेंटल का। आप किसी मुंबई, बैंगलोर जैसे बड़े शहर के अंदर जाओ और वहां पे किसी ऊबर ओला वाले से पूछो कि भाई तू पैसा कितना कमाता है, वो इंसान आपको कहेगा कि मैं आराम से महीने का पचास हजार रुपया कमा लेता हूँ। और जो लोग ओवर टाइम करते हैं, रात को भी गाड़ी चलाते हैं, वो कहेंगे कि हम तो महीने के सत्तर से लेकर अस्सी हजार रुपए भी कमा लेते हैं। लेकिन इतना कमाने वाले ड्राइवर्स के पास में भी अपनी गाड़ी होती नहीं है। अपनी गाड़ी सिर्फ दस परसेंट ड्राइवर्स के पास में होती है, बाकी नब्बे परसेंट लोग कार रेंट पर लेकर चलाते हैं। तीन लाख रुपए की वैगनार गाड़ी होती है, लेकिन महीने के वो तीस हजार किराए पर चढ़ती है। मिनिमम डेली के एक हजार रुपए में लोग उबर ओला वालों को अपनी गाड़ी किराए पर देते हैं और पूरा साल तीन सौ पैंसठ दिन उनकी गाड़ी किराए पर चढ़ती ही है। अगर कोई इंसान तीन लाख की गाड़ी के ऊपर तीस हजार रुपये किराया कमा रहा है तो वो उसका पैसा एक साल के अंदर रिकवर कर लेता है, यानी कि सौ परसेंट रिटर्न कमा लेता है। अगर आपके आसपास में ऐसी दस चीजें हैं जिसको लोग किराए पर देकर पैसा कमाते हैं और उनको आप भी किराए पर दे सकते हो, तो उसमें से एक दो चीजें ऐसी भी होंगी जो कि एक साल में ही पैसे को रिकवर कर देंगी। आप ऐसी चीजों को खरीदकर अपना business शुरू कर सकते हो। और रेंटिंग business के अंदर गाड़ी खरीदना तो सबसे महंगी चीज है। ज्यादातर रेंट पर देने वाली चीजें लाख रुपए से सस्ती ही मिल जाती है। पंद्रहवां business है कंटेंट क्रिएशन का। अगर आप एक बार एक किताब लिख देते हो और बाद में वो किताब दस लाख बार भी बिकती है तो आपको दस लाख बार वो किताब बेचने के लिए कोई काम नहीं करना पड़ेगा, बल्कि आपको बिना काम किए ही पैसा आएगा। अगर आपने यूट्यूब पर एक बढ़िया सी वीडियो बनाकर छोड़ दी तो वो आपको अगले दस साल तक भी कमाई देगी। अगर आपने एक बार एक अच्छा सा कोर्स रिकॉर्ड करके अपलोड कर दिया और बाद में उसको मार्केटिंग करके बेचना शुरू कर दिया तो बाद में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको उससे पूरी जिंदगी कमाई आएगी।
यानी कि कंटेंट क्रिएशन एक एंडलेस चीज है जिसको सिर्फ आपको एक बार ही क्रिएट करना पड़ता है और बाद में आपको पूरी जिंदगी कमाई देती है। अगर आप भी अपनी जिंदगी के अंदर रिटायर करना चाहते हो और अपनी डेली की नाइन टू फाइव की नौकरी से बाहर निकलना चाहते हो तो आपके लिए कंटेंट क्रिएशन बेस्ट चीज है। अगर आपने अभी तक मेरा Telegram Channel Join नहीं किया है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके अभी ज्वाइन कर लो। और ये जो वीडियो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ये आपकी जिंदगी भी बदल सकती है। ये है मेरी फेवरेट वीडियो, तो अभी इस पर क्लिक करो और देखो।